कैसे सब ठीक था को बढ़िया है मेरी तरफ से आप सब को प्यार भरी नमशकार आज की जो वीडियो होगी गाइस वह होगी की benefits what benefit you can get if you have a portugal passport अगर आपके पास portugal का passport है तो आप जो है portugal में और all EU country में शेंगन स्टेट्स में आप जो है कौन से benefit जो है आप ले सकते हैं तो next बात यह है कि guys मैं यहां आपको सब कुछ बताऊंगा आप जो है education का क्या मसला है आपको education free हो सकती है या नहीं और आपको जो है कहां-कहां घूम सकते हो आप पूरे यॉरप में काम कर सकते हो या नहीं कर सकते हो क्या क्या मसला है इस वीडियो में आपको बताऊं गाइस इस वीडियो आप अगर आप देखोगे तो आपको बिल्कुल आपका शक जो है वह क्लियर हो जाएगा अगर आपके पास portugal का पासपोर्ट है तो आपको क्या क्या benefit मिल सकते हैं आपके children के लिए क्या benefits तो पूरी information लेने के लिए जो है पूरी video देखा करो ताकि आपको उस topic पर पूरी information मिल सके तो दूसरी बात यह है कि guys जो मेरे channel पे नए है वो please मेरे channel को subscribe कर दे and press the bell icon ताकि जो मेरे next update है वो आपको time to time मिलते रहेंगे ज्यादा समय ना बरबाद करते हुए आईए हम video को start करते हैं अगर आपके पास पर्टोगल का passport है guys तो उसका पहला benefit यह हो सकता कि आप 28 EU nations में घूम सकते हो and plus shanigan zone में भी घूम सकते हो उसमें ऐसा होता है कि guys अगर आपके पास passport है तो आपके guys जो है वो बहुत country में जो है visa जो है वो free होता है and बहुत countries में visa जो है आपका on arrival भी होता है बहुत hundreds of countries है तो अगर आपके पास passport है पर्टोगाल का तो आपको guys जो है वो 115 countries जो है approximately आप घूम सकते हो and इसका जो passport का rank है वो guys 16th number पर आता है all over the world तो यह जो है guys वो काफी बड़िया benefit है अगर आप जैसे इंडिया पाकिस्तान से apply करते हो आपके पास इंडिया पाकिस्तान का passport है तो आप America Canada के लिए apply करते हो तो आपको जो है वीजा कई बार reject हो जाता है तो आप जो है बहुत sad होते हैं हमने इतने पैसे भी खर्चे हमारा इतना time भी waste हुआ तो हमारा वीजा फिर भी नहीं लगा अगर आपके पास इन country जैसे पॉर्टुकल कंट्री जैसा passport है तो आप अगर Canada जाना चाहते हो तो आप guys जो है आप apply कर सकते हो आपको English आनी चाहिए आपकी interview होगी तो उसके बाद जो है आपका 15 days में वीजा लगके आ जाता है उनकी कोई fees होती है आपको fees देनी पड़ती है तो अगर आपके पास ऐसी country के passports है कोई भी EU country के passports है तो guys आपके जो वीजा है English country के बहुत असानी से embassy से लगके आपके घर में ही post में आ जाता है हमारा second option है guys वो यह है कि अगर आपके पास Portugal का passport है तो आप जो है किसी दूसरी शैनिकन country में European country में आप रह सकते हो और वहां काम कर सकते हो और वहां जो है guys retire भी हो सकते हो जैसे मालो for example हमें एक example ले लेते हैं जैसे आप Portugal के citizenship हो गए आपने जाना है Sweden काम करने आप सैटल होना जाते हो Norway Sweden या Denmark या Germany या France कहीं भी और बड़ी country में आप सैटल होना चाते हो तो अगर आपके पास temporary यह permanent होती है guys तो आपको जो है वहां जाकर दूसरी country में जाकर register करना पड़ता है घर लेना पड़ता है आपके taxi salary slip सब जो है show करवानी पड़ती है तो इसमें जो है ऐसा नह काम का contract चाहिए होता है आप उस काम का contract लेके वहां tax भर सकते हो अगर आप जब आप register होगे वहां आपको guys वह बहु जल्दी वह उसी time ही आपको five years का जो है वह card दे देंगे आपका इस शैनिगन का guys जो है यह system है कि अगर जैसे इंडिया है इंडिया में काफी states है like Hyderabad हो ग guys जो Europe में है वह इनके जो है वह country है जैसे हमारे इंडिया में states है तो rule जो है इसमें सेम ही होते हैं अगर आपके पास passport है guys तो आपको जो है अगर आप कहीं भी जाओगे दूसरी country में आपको जो है उसी country के benefits मिलेंगे आप काम करोगे आप टेक्स भरोगे आपको उसी country के जो अगर आप जैसे काम कर रहे हो आपने आधी उमर जो है वहां काम कर लिया ठीक है तो आप जो है रेटायर भी उस country से हो सकते हो और आपको जो pension है वो भी आपको उसी country से लगेगी जिस country में आपने काम किया है तो हमारा third जो point है guys वो यह है कि कुछ लोग मुझे पूछते हैं हमने सुना है कि पॉर्टुगाल जो है वो ड्यूल सिडिजन्शिप जो है वो अलाओ करता है इसी ट्राइब बिल्कुल सही वो बोलते हैं यह जो है बिल्कुल पॉसिबल है क्योंकि अगर आप जर्मनी नॉर्वें या स्वीडन या और भी कोई भी शनिगन स्टेट ले लो व पॉर्टुगाल में क्या होता है अगर आपके पाद पॉर्टुगाल का पासपोर्ट है अगर आप चाहते हो कि मैं कैनाडा की भी नेशनालिटी ले लूँ या मैं अमेरिका की नेशनालिटी ले लूँ उसके लिए क्या करना पड़ता है आपको वहां जाना पड़ता है तो आप जो हे वहां रूल है क्योंकि वह आउटसाइड यवरोप पड़ जाता है तो वहां different rule होते हैं its other continent so आप वहां जाते हो आप काम ढूंड़ते हो काम करते हो अपना tax भरते हो जो आपको है वहां की आपको जब citizenship मिल जाती है वहां के हिसाब से रूल से तो आपकी जो है पॉर्टूगाल की citizenship जो है आपको surrender नहीं करने पड़ेगी आपकी वो cancel नहीं की जाएगी देखा जाए तो आप अमेरिका से भी benefit ले सकते हो और आप अपनी जो country पॉर्टूगाल से भी benefit ले सकते हो एक और example में यहां पर दे दूँ गाइस अगर आपको जादा दूर नहीं जाना है कैनड़ा अमेरिका यहां और किसी country में न्यूजिलाड अस्ट्रेलिया वगारा में तो आप जो है नियर country में जा सकते हो जो की जिसका नाम है United Kingdom जिसको England बोलते हैं अगर आप England में जाते हो जरूरी नहीं कि आपके पास Portugal passport यह कोई भी European passport आपके पास होगा तो आप वहां जाकर क्या कर सकते हो आप काम ढूंड कर टेक्स भर कर एंड पांच साल जो है आपको काम करना पड़ता है टेक्स भरना पड़ता है जो आप जो है UK की nationality भी आप ले सक अगर आपके पास Portugal passport होगा UK की nationality होगी तो आप जो है गाइस वह EU के हिसाब से रूल के मताबिक आप दोनों countries से बेनेफिट वो ले सकते हो एंड यहां एक बात मैं और बता दूँ जिनके पास यॉरोप में temporary residence permit है यह permanent residence permit है वह UK जाके settle नहीं हो सकते क्योंकि उनको अगर उन अगर आपके पास पर्तुगाल का passport है आपको वीजे की जरूरत नहीं पढ़ती आप six month जो है वहां आप रह सकते हो तो आप अगर आप सोच रहे हैं जो बंदे सोच रहे हैं permanent में हम जाके वहां settle हो सकते हैं tax भरके वहां की nationality ले सकते हैं तो ऐसा possible नहीं है अगर आपके पा UK में नहीं ले सकते इनके रूल जो है different है fourth जो हमारा point है guys वो है education के उपर यॉरोप में guys जो है काफी world popular जो है वो universities and schools है जैसे आप ले लो की Oxford universities जैसी and Cambridge universities जैसी जो है ऐसी options आपको यॉरोप में ही मिलेंगी यह जो है काफी बढ़ी एजुकेशन देती हैं तो अब हम आते हैं कि अगर आपके पास Portugal का passport है आपको Portugal में study जो है वो free मिलेगी ही मिलेगी बट आपको दूसरी European countries में भी study जो है free हो सकती है या आपकी fees जो है वो reduce हो सकती है काफी जो है आपकी कम जो है आप पैसों में आपका course complete कर सकते हैं क्योंकि जो जैसे लोग होते हैं जैसे इंडिया से आते हैं या बंगला देशे आते हैं या कहीं और से ले लो इरान इराक कहीं भी या उजबेकिस्तां कहीं से आते हैं तो उनका क्या होता है गाइस की वो यॉर्प से बाहर होते हैं और वो जब आते हैं तो उनको गाइस जो है internet as a international student उनको fees भरनी पड़ती है यह जो है काफी दो तीन गुना जो है वो जादी होती है from actual fees तो अगर European कोई आते हैं जैसे Portugal से कोई दूसरी कंट्री में पढ़ने जाएगा तो उसका जो होता है guys वो fees जो है वो उतनी ही ली जाती है जो उन्होंने index में बताई होती है universities के तो यह आपकी free होती है यह आपकी थोड़ी reduce हो जा तो यह जो है guys आपके जिनके पास passport है बच्चों के पास उनके लिए जो है वो काफी wonderful option है कि वो जाकर किसी दूसरी European country में पढ़ सकते हैं पासपोर्ट के benefits जो है काफी होते हैं आपका जैसे next benefit आप ले सकते हो कि आप जो है पॉर्टुगाल में कोई property खरीच सकते हो आप and guys जो है आप अपना जो है आप वोट भी डाल सकते हो Portuguese elections में जो next benefit हो सकता है guys कि अगर tax के उपर benefit हो सकता है कि जो है पॉर्टुगाल में tax हम कितना पे कर सकते हैं इसका मतलब यह है कि guys जैसे आप for example ले लो Germany ले लो या आप Norway ले लो या Switzerland जैसी countries ले लो और Denmark हो गया इसमें ज पैसा लगाकर आपको tax भी जो है guys बहुत percent तक देना पड़ता है ठीक है अगर आप कोई job करते हो normal job जैसे कोई restaurant में करते हो cleaning job करते हो तो आपकी salary से guys जो है tax बहुत cut जाता है तो उसका फाइदा तो होता है बट आपको रहने के लिए guys थोड़ी दिक्कत हो जाती है आप फिर सोचते हो हमने इतना tax भर दिया इंडिया के हिसाब से इतना tax भर दिया तो अगर आप पॉर्टुगाल की बात करें अगर आप पॉर्टुगाल में कोई business खोलते हैं या आप कोई normal job करते हैं delivery की job कोई भी job restaurant में हो गया तो आपको guys जादी दिक्कत नहीं होती है क्योंकि वहा आपको जादा tax वहां नहीं देना पड़ता एक तो यह guys बहुत बड़ा benefit है आपकी savings भी जो है वो बहुत होती है तो काफी लोग मुझे पूछते हैं कि आप tax के बारे में बात करें तो आज जो है उनके काफी point जो है वो clear हो जाएंगे तो यहां पर मैं थोड़ी सी एक और एड करना चाहूंगा कि जो दूसरी countries के passports हैं वो क्यों late मिलते हैं as compared to Portugal तो जैसे आप for example लेलो guys की France, Spain, Denmark, Germany हो गया या Norway हो गया इनके passports जो है आपको बहुत late मिलते हैं तकरीबन तकरीबन 8 से 10 साल लगा देते हैं तो अगर आप Spain की बात करते हो guys तो वहां जो है पहली बात है by chance वह legal जाते हैं किसी student visa में फिर भी guys आपको 10 साल लगी जाते हैं अगर जो illegal जाता है पहले तो guys तीन साल जो है वह illegal गुजारता है तीन साल यह हो गए फिर उसको तीन साल बाद एक साल का card मिलता है फिर two two year extend होता है पांच साल card में और तीन साल illegal 8 साल तो guys यहीं हो गए फ 13 years जो है guys 13 साल आपके यहीं लग गए उसी country में गुजारते तो उसके बाद जो है guys अगर आप passport season के लिए apply करते हो तो उसके लिए भी बहुत documents चाहिए होते हैं and guys process जो है आपका यहीं खतम नहीं हो जाता वह passport देते देते भी guys जो है आपको एक साल डेट साल वह भी बहुत process जाता है उसमें भी लगा देते मतलब मालों की 13-14 साल आपको Spain के passport में लेते हुए लग जाते हैं हाला कि आपको Portugal का passport जो है वह 5 साल में ही मिल जाएगा simple funda है Portugal का वो बोलता है कि हमारी country में आप legal entry मारो legal आओ किसी tourist region में study region में कोई भी visa हो बट legal हो illegal ना हो and उसके बाद आप हमारे पास आओ register करो उसके बाद आप job contract ढूंड के आप काम करना start करो हम आपको social security number देंगे and आप tax भरो आपको एक साल का card देंगे उसके बाद जब आपको card मिल गया आप 5 साल की इस country में गुजारो tax भरो and आपको जो है Portugal passport मिल जाएगा तो मेरे हिसाब से guys ऐसा जो है easy passport किसी country में आपको मैंने तो नहीं सुना अभी तक किसी country में आपको मिलता होगा Portugal guys जो है आपको काफी document बना के दे रहा है इन AP8 Act में भी आपको बन रहे हैं यही थी guys आज की information मेरे मारे में कुछ points चल रहे थे मैंने कुछ research भी की तो उसके ब पसंद आती है तो guys please like करना मत भूलिया करेगा like से क्या होता है कि मेरा जो motivation बढ़ता है and subscribe करना भी मत भूलिया करेगा ताकि मुझे motivation मिलती है मैं आपके लिए और researches करता हूं and guys नहीं नहीं वीडियो लाता हूं comments में जो है guys आप अपने views जरूर दिया करें कि वीडियो आपको कैसी लगी and next video जो है आपको कौन से topic पे चाहिए यहां पर मुझे लगता है कि guys मैंने काफी points आपके साथ share कर दी हैं जो कि आपको काफी benefit होंगे in future में ऐसा नहीं है कि यही points हैं और भी काफी points हैं आप internet से भी search कर सकते हो and आज के लिए इतना ही guys यही था मेरी video बनाने का मकसद कि आपके तक पहुचा सकू कि citizenship के जो है अगर आपको मिल जाती है पर्टुगाल की तो उसके benefits किया है तो आज के लिए इतना ही guys जिनके भी questions हैं कोई queries हैं please put the comment section below तो बिल्कुल मत भूली अ करेगा आप अपने questions जरूर बताया करीगा and जब मैं free होता हूं तो guys मैं आपको जरूर reply करता हूं आप अगर मैं reply नहीं करता हूं तो आप aggressive मत हुआ करें आप गुसा मत किया करें मैं जब भी free होता हूं आपको ज़रूर reply करता हूं अगर किसी बंदेने मेरे से बात करनी हो तो वो जो है वो मैं आपको instagram का link जो है अपनी description में दे दूँगा आप जो है मुझे वहाँ follow कर सकते हैं उसे मेरा whatsapp का number मांग सकते हैं आप मुझे से बात कर सकते हैं वहाँ मैं सिर्फ आपको provide कर सकता हूं कुछ लोग guys बोलते हैं कि आप अपना whatsapp number दीजिए तो please मैं जो youtube में जो है वो अपना my channel में comments में number नहीं देता मुझे अच्छा नहीं लगता तो आप instagram में follow करें please मैं आपको वहाँ जरूर अपना number दूँगा और मैं आपसे बात भी करता हूं जिनसे बात हुई है जिनसे काफी questions जिनके solve हुए हैं उनको तो पता है जिनके नहीं हुए उनके भी मैं रोज कुछ ना कुछ reply करता हूं कुछ ना कुछ messages करता हूं तो एक और बात guys हमारा मैंने एक page बनाया है facebook में जिसका नाम है पंजाबी European इसमें guys जो है काफी latest news आती हैं काफी funny videos भी आती हैं कुछ and बहुत entertaining channel है होगा यह आपके लिए I hope तो यहां पर इसका link भी guys जो है मैं आपकी यहां में अपने channel की description में दे दूँगा तो आप इसक क्लिक करके वहां मुझे follow करें and मेरे channel के member बने तो ठीक है guys आज के लिए इतना ही and फिर मिलेंगे next video में बताऊंगा नी कौन सी वो भी काफी informative होगी interesting होगी and please ऐसे ही मेरी videos को like देते रही है प्यार देते रही है comments करके पूछते रही है एक छोटी सी बात मैं आपको और बता देता हूं subscribe करना मत भूलिएगा channel को अगर आपको ये video अच्छी लगी जो मैंने अभी आपको सभी information दी है तो मेरे channel को subscribe करना मत भूलिएगा and press the bell icon तांकि मेरे जो next updates and next videos है वो आपको time to time मिलती रहे तो ठीक है guys आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे next video में तब तक देखतर ये top Europe जय हिंद